जिला अधिकारी विजय किरन आनंद ने पाली बलाक के ग्राम पंचायत नेवास में चौपाल लगाया जिसके संबंद में जिला अधिकारी विजय किरन आनंद ने बताया कि ग्राम पंचायत नेवास में चौपाल लगाया गया था गाउं ग्राम पंचायत पर्फॉर्मेंस ग्रांट के तहत लिया गया एक बड़ी धनराशी सासंद्वारा हस्तांतरित किया गया है वहाँ पर जो निर्माड कारे चल रहे हैं उसकी समिक्षा की गई है दो महिनों में कारे को पुरुड करके समय बद्ध तरीके से गुडवत्त पुर्वक निस्तारण करने के लिए लक्ष निर्धारित किया गया है उस गाउं में सिक्षा, स्वास्त, पोशन, सच्छता संबंधित योजनाओं की समिक्षा ली गई वहाँ किसानों से संबंधित योजनाओं के बारे में वहाँ के नौजवानों को कोशल विकास मिसन से जुड़ने के लिए बताया गया, खाद विभाग के द्वारा राशन वित्रण किया जा रहा है, उसकी समिक्षा की गई, वहाँ पर सभी विद्धुत, सड़क के कारियों की भी समिक्षा की गई, प्रयास है कि शासन की सभी योजनाओं को जमीनी इस्तर तक पहुचाया जाए जिससे की हर व्यक्ति को योजनाओं का लाब मिल सके, इस समबन्द में गुरःपुर ने उससे बात करते हुए जिलाधिकारी विजयकिरन आनंद ने कहा, खुले में सौच करने ना जाए, कि आप लोगों को सौचाने मिला रहे हैं, जिसको मिला किर्विया हाथ बने जरे हैं, चलिए बहुत अच्छा जाहतार लोगों को मिला हुए, इस ब्लॉक में निवास ग्राम पंचायत में चौपाल लगाई गई थी, ये गाउं पर्फॉर्मेंस ग्रैंड के योजना से अच्छादित है, एक बड़ी दनराशी शासंद्वारा वहां अस्तांतरित की गई है, वहां पे जो निर्मान कारी चल रहे हैं, उसकी समिक्षा क की गई, दो महीने में उस कारेंगों को पूर्ण करके समय बड़ गुनवत्ता पूर्वक निस्तारण कराने के लिए हम लोगों ने लक्ष निर्दारित किया है, उस गाउं में शिक्षा, स्वास्त, बाल पोशन, सच्छता, संबंदित योजनाओं की समिक्षा ली गई, वह वहां पे नौजवान लोगों को कवशल विकास में जोडने के लिए भी हम लोगों ने वहां पे व्यवस्ता की, आपूर्ती विबाग से जो खाद सुरक्षा धिनियम के अंतरगत, खाद्यान वितरन हो रहा है, उसके बारे में समिक्षा ली, वहां सभी विद्यूत और सड के बड़ा दिया जाएगा